हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में कक्षा नौ के samajik vigyan के ardhvaarshik paper 2022-23 के पेपर को देखने वाले हैं। तो आपको इस पेपर को पूरा हल करके जाना है। अगर आपका एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है तो ये पेपर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं प्रश्नों की ओर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि खूनी रविवार की घटना कहाँ और कब हुई थी। तो जो खूनी रविवार की घटना थी वह कहाँ पर हुई थी? तो वह जो खूनी रविवार की घटना लेनिनग्राड में हुई थी। कहाँ थी? लेनिनग्राड में 22 जनवरी 1905 को हुई थी। कब? 22 जनवरी 1905 को लेनिनग्राड में हुई थी। उसके बाद है कि रूस की क्रांति कब हुई थी? किसकी क्रांति? रूस की क्रांति कब हुई थी? तो जो रूस की क्रांति हुई थी 8 मार्च 1917 को हुई थी। कब? 8 मार्च 1917 को हुई थी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि रूसो कौन था? तो रूसो एक दार्शनिक था। क्या था? एक रूसो दार्शनिक था। उसके बाद है कि द स्पिरिट ऑफ लॉज पुस्तक के लेखक कौन है? तो द स्पिरिट ऑफ लॉज के लेखक मॉन्टेस्क्यू हैं। कौन है? मॉन्टेस्क्यू है। अगला है कि फ्रांस के शासक लुई सोलहवां को कब फांसी दी गई? तो फ्रांस के शासक लुई सोलहवां को सत्रह सौ तिरानवे में फांसी दी गई थी। कब दी गई थी? सत्रह सौ तिरानवे में उसको फांसी दी गई थी, वो भी इक्कीस जून, इक्कीस जून उन्नीस सौ तिरानवे। कब? इक्कीस जून उन्नीस सौ तिरानवे को इसको फांसी दी गई थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है कि लोकतंत्र में क्या, लोकतंत्र में सरकार के चुनाव की प्रक्रिया क्या है? तो निष्पक्ष मतदान है। क्या है? निष्पक्ष मतदान है। उसके बाद देखिए संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो संविधान सभा का गठन 1946 में हुआ था। कब हुआ था? 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ था। उसके बाद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी कौन होता है? तो प्रधानमंत्री लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। उसके बाद है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री इस समय हैं। उसके बाद है कि भारतीय रियासतों में भारत के विलय की भूमिका किसने निभाई थी? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निभाई थी। किसने? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निभाई थी। कर्क रेखा किस राज्य में नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा राजस्थान, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा गुजरती है, जबकि उड़ीसा में नहीं गुजरती है। उसके बाद माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8848 मीटर है। उसके बाद है कि नंदा देवी शिखर कहाँ पर है? तो नंदा देवी शिखर भारत में स्थित है। कहाँ पर है? भारत में स्थित है। भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन है? तो आप जानते हैं कि गंगा सबसे बड़ी भारत की नदी है। उसके बाद शीत ऋतु में भारत किस राज्य में वर्षा होती है? तो शीत ऋतु में भारत में तमिलनाडु में वर्षा होती है। कहाँ होती है? तमिलनाडु में वर्षा होती है। उसके बाद देखिए शिक्षा किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? तो शिक्षा जो है द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आती है। किसके? द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आती है। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति का संबंध जो है डेयरी से है। किससे है? डेयरी से है श्वेत क्रांति का संबंध। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक प्रक्रिया है? तो आर्थिक अध्यापकों का विद्यालय पढ़ाना, अभी जाना, घर जाना, यानी सभी जो है इसका उत्तर सही हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार जीवन प्रत्याशा कितने हैं? तो 70 वर्ष है। कितना है? 70, यानी 65 से 70 वर्ष है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा।
उसके बाद है कि भारत की विशाल जनसंख्या माना जाता है, एक पूंजी के रूप में माना जाता है। उसके बाद वर्णात्मक प्रश्न है कि फ्रांस की इतिहास में चौदह जुलाई का क्या महत्व है, तो सत्रह सौ नवासी को क्या हुआ था, यहाँ पर एक इसके लिए फ्रांस की क्रांति हुई थी और यहाँ पर इसको मनाया जाता है वर्षगांठ के रूप में। उसके बाद लेनिन की प्रमुख मांगें क्या थी, इसके बारे में लिखना है। भारत के संविधान की मौलिक विशेषताओं के बारे में आपको लिख लेना है, अथवा लोकतंत्र के आपको क्या लिखना है, मुख्य उद्देश्य लिख लेना है। भारत के उपमहाद्वीप को स्पष्ट कर देना है, भारत के उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है, भारत को उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है स्पष्ट करना है। अथवा बांगर और खादर इस भूमि यानी बांगर और खादर मिट्टी के बारे में आपको अंतर स्पष्ट कर देना है। उसके बाद बेरोजगारी किसे कहते हैं, इसकी दो कहानियाँ लिखना है। महिलाओं के निम्न वेतन वाले कार्यों की नियोजित समझाना है आपको। ये सभी वर्णात्मक प्रश्न आप अच्छी तरह से कर लेंगे और याद कर लेंगे। फ्रांस की क्रांति किन दार्शनिक पर प्रभाव पड़ा, फ्रांस की क्रांति कितने, ये सभी बारे में लिखना है। ये सभी को आपको पढ़कर अच्छी तरह से इन सभी का उत्तर आपको याद कर लेना है। ये प्रश्न आपके लिए सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अथवा इसको आप शीर्षक लिख लेना है, विस्तार ये सभी को आप अच्छी तरह से लिख लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं, इन प्रश्नों को देख लीजिए और इसको आपको ही लिखना है। और यहाँ पर आपको मानचित्र कार्य दिया है तो मानचित्र कार्य भी आप अच्छी तरह से कर सकते हैं। तो इन प्रश्नों को आप अच्छी तरह से देख लीजिए और इसका स्क्रीनशॉट लेकर इसको आप हल कर लीजिए। हल करेंगे तभी आपको इसका फ़ायदा होगा, नहीं तो इसका फ़ायदा नहीं होने वाला है। I hope friend ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।